साथियों नमस्कार, कैसे हैं आप सब लोग? मज़मा केम छो कसा अहिस। साथियों, आज एक इंपॉर्टेंट बात को मैं डिस्कस करने वाला हूँ, एक ऐसी बात जो काफ़ी हद तक आपको फ़ायदा पहुँचाने वाली है। साथियों, कई बार ऐसा होता है कि हमारी पत्नियाँ हम पर मेंटेनेंस क्लेम डालती हैं और ऐसा भी होता है कि वही पत्नियाँ सोशल मीडिया पे काफ़ी एक्टिवेट हैं। वो सोशल मीडिया को एज अ टूल यूज़ करती हैं और अपने अंग प्रदर्शन के जरिए अधिक से अधिक ग्राहक खींचने का और राशि कमाने का पूर्ण प्रयास करती हैं। जब आती है बारी मेंटेनेंस लेने की तो वहाँ पर एक प्रिंसिपल बना हुआ है कि अगर वाइफ सक्षम नहीं है, हस्बैंड जो है सक्षम है, उसके पास सफिशिएंट मीन्स है और वो अपनी पत्नी को मेंटेनेंस देने से मना करता है, तो वहाँ पर वो 125 CrPC व अन्य सक्षम कानून के तहत, जिसके तहत मेंटेनेंस मिल सकता है, जिम्मेदार होगा। तो इसी बात का फ़ायदा उठा के वो केस डालती हैं और ऐसी इमेज पोर्ट्रे करती हैं कि हमको मारा पीटा गया और हमको जो है हैरेस किया गया, हमको ह्यूमिलेट किया गया, दहेज की मांग इन लोगों ने करी, जब दहेज की मांग पूरी नहीं हुई तो मुझ जैसी अबला का शोषण किया गया। अब ज़रा सोचो कि वो अबला सोशल मीडिया पे तो नंगा नाच नाच रही है, अपने शरीर के एक एक अंग को दिखा रही है, वहीं दूसरी ओर इस तरह की इमेज को पोर्ट्रे कर रही है कि वो बहुत ही सती सावित्री है, उसने कोई गलत काम नहीं करा और अल्टीमेटली उसको इतना परेशान किया गया कि अल्टीमेटली उसको पीयर रहना पड़ रहा है या वो पीयर रह रही है, अब उसको मेंटेनेंस जो है वो दिलाया जाए। वो स्वयं को बताएगी बेरोजगार और अपने पति को बताएगी इतना कमाने वाला कि अंबानी का भी जो है वो बाप है और उसकी इनकम इतनी ज़्यादा है कि वो अगर दो तीन चार पाँच लाख दस लाख खर्चा दे देगा तो उसको क्या फ़र्क पड़ने वाला है। साथियों, हिंदू धर्म में विवाह जो है एक ट्रस्ट है, एक ऐसा बंधन जहाँ पर दो परिवार जुड़ते हैं, दो आत्माएं जुड़ती हैं, उनका मिलन होता है और इसके साथ साथ ट्रस्ट बिल्डअप और सात फेरों का वो बंधन जिसके तहत दोनों ही एक दूसरे को वचन देते हैं कि सुख हो चाहे दुख हो, हम एक दूसरे के साथ रहेंगे, एक वॉल बन के एक दूसरे की जो है हेल्प करेंगे। पर जब लालच मन में उतरता है तो उसका परिणाम क्या होता है? झगड़े। और जब झगड़े बढ़ जाते हैं तो पत्नियां पीयर पहुंचकर अपने पीयर पक्ष के वकीलों से संपर्क करके अल्टीमेटली लड़के को जो है हैरेस करती हैं, उस पर झूठे मुकदमा डालती हैं और लड़का भी बेचारा परेशान हो जाता है। साथियों, मैंने ऐसे अनेकों ही केसेस देखे जहां पर विभिन्न जजमेंट्स में ये कहा गया है कि अगर पत्नी अलग रह रही है तो मेंटेनेंस नहीं मिलेगा, पति पत्नी सहमति से अलग रह रहे हैं मेंटेनेंस नहीं मिलेगा, पत्नी एडल्ट्री में मेंटेनेंस नहीं मिलेगा। परंतु इसके विपरीत भी कुछ जजमेंट ऐसे भी हैं जहाँ पर यह कहा गया है कि क्या फ़र्क पड़ता है, अगर पत्नी को मेंटेनेंस नहीं दिया गया तो अल्टीमेटली वो वेश्यावृत्ति भी कर सकती है। आज एक बड़ा सवाल इस देश में है कि हम एक ऐसे युग में हैं जहाँ पर सरकारें खुद चाह रही हैं कि वुमेन एम्पावरमेंट हो।
सरकारें खुद चाहती है कि महिलाएं सक्षम हो। आज हम भी अपने बच्चों की एजुकेशन पर लाखों रुपए खर्च कर देते हैं कि बच्चे सक्षम हों, पर उसके बावजूद जब ये लड़कियां कोर्ट में जाकर मेंटेनेंस मांगती हैं तो ऐसा लगता है कि सिग्नल पर खड़ा भिखारी भीख मांग रहा हूँ। ज़रा सिग्नल पर खड़े भिखारी को देखना, वो कैसे भीख मांगता है, ऐसा हाथ फैलाता रहता है, दे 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 दे। वैसे ही भारतीय महिलाएं कोर्टों में जाकर अपने पतियों से मेंटेनेंस रूपी भीख मांगते रहती है। क्या तुम्हारे माता पिता ने तुम्हें पढ़ाया नहीं? क्या तुम्हारी परवरिश में कमी छोड़ दी? क्या तुम्हें इतना भी एजुकेट नहीं कर पाए वो कि तुम अपने पैरों पर खड़े होकर कुछ कमा सको? तो अगर कुछ नहीं सिखाया है तो जिम्मेदार तुम्हारे माँ बाप हैं, वो पति नहीं है जिस पर तुम्हारा ये आरोप है कि वो मारपीट रहा है, दहेज की मांग कर रहा है, सेक्सुअली मेंटल हैरेस कर रहा है और पूरा परिवार उसके साथ शामिल है। साथियों, ऐसे अनेकों केसेस मैंने अपनी लाइफ में देखे जहाँ पर पति का स्टैंड ये है कि जब पत्नी कमा रही है तो वो अपने आप को बेरोजगार क्यों बता रही है। और साथियों, उस कॉन्टेक्स्ट में सोशल मीडिया का जो ये केस है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर पत्नी की कमाई का बेसिक टूल ही सोशल मीडिया है और वो कहते हैं कि प्रोमोज के लिए या कोई काम के लिए या कोई एडवर्टाइजमेंट के लिए संपर्क करें, नंबर देती है और उसके मैनेजर जो है फ़ोन उठाती है या वो खुद फ़ोन उठाती है और अल्टीमेटली वो पैसे अपने स्तर पर भी कमा रही है और पति पर भी जो है बर्डन डाल रही है, तो वहाँ पर क्या करें? वहाँ पर ऐसे मैंने केसेस देखे जहाँ लड़कों ने करा क्या कि लड़की की सोशल मीडिया प्रोफाइल को एक्सेस करवाया थ्रू साइबर एक्सपर्ट। जो उसके फोटोग्राफ्स थे, जो वीडियोग्राफ थे, उनको डाउनलोड किया गया, प्रॉपर प्रोसेस किया गया और उसकी रिपोर्ट कोर्ट में दी गई। और जब जब ऐसी रिपोर्टें कोर्ट में गई तो कोर्ट ने ऑब्जर्व भी किया है कि कुछ तो जो है धूम्रपान कर रही है, कुछ जो है मदिरापान कर रही है, कुछ जो है अंग प्रदर्शन कर रही है और यहाँ तक की स्थितियाँ भी है कि वो कंसर्न महिलाएं ब्रा और पैंटी में जो है अपने पूरे शरीर का एक्सपोजर कर रही है। जहाँ एक और कोर्ट में आके वो कहते हैं कि मुझे मारपीट है, वहीं दूसरी ओर उसी पीरियड में वो अपने शरीर का अंग प्रदर्शन कर रही है। कहाँ तक ये बात जस्टिफाइड है? जब ऐसे प्रोफाइल्स या ऐसी मीडिया फाइल्स कोर्ट में पेश होती हैं तो लड़कियां अपोज करती कि नहीं साहब, ये तो हमारा प्राइवेसी का उल्लंघन है। प्राइवेसी तब होती है कि जब आपका पति और आप एक कमरे के अंदर संभोग कर रहे हैं, वो इशू है प्राइवेसी के। पर जब आप खुद ही अंग प्रदर्शन कर रही हैं, हुक्का बार चला रखी है आपने ऑनलाइन, आप जो है सिगरेट पी रही हैं, आप जो है मदिरा पान कर रही हैं, तो ये क्या मैसेज जो है जाता है? तो मैंने ये देखा है कि जब ऐसे मामलों में प्रोफाइल जो है कोर्ट में पेश हुई तो लड़कियां जो है हक्के बक्के रह गई। तो फिर कहते ना कि भाई जो मिले वो बढ़िया। तो कुछ ने तो एक लाख रुपए लिए राजीनामा करा भाग गई, कुछ ने दो लाख रुपए लिए राजीनामा किया और भाग गई, कुछ फ्री में भाग गई। तो कहने की बात यह है कि जब भी आप इस तरह के फैक्ट्स को रिकॉर्ड पर लेके आते हैं तो उसका निश्चित प्रभाव जो है लड़की पक्ष पर पड़ता है और लड़की को काफ़ी डैमेज जो है इससे होता है।
बट इन फैक्ट्स को रिकॉर्ड बनाने के लिए हम करें क्या, क्या प्रोटोकॉल जो है अडॉप्ट करें, इसकी जानकारी आपको होनी चाहिए। देखो, अगर आपकी वाइफ प्रोफेशनली जो है ये काम कर रही है और सोशल मीडिया पे वो एक्टिव है और सोशल मीडिया को ऐसे टूल वो लेके काम कर रही है और पैसे कमा रही है, तो सबसे पहले आपको एक डमी जो है क्रिएट करना है। वो डमी जो है इनकी टीम संपर्क करेगा, कुछ पैसों की बात करेगा, एक ही चीज़ को रिकॉर्ड करना है, उसके बाद कुछ पैसे जो है ट्रांसफ़र करने हैं वाइफ के खाते में या जो अकाउंट्स वो प्रोवाइड कर रहे हैं उसके अंदर, तो ये एक एविडेंस बन जाएगा। क्योंकि ट्रांजेक्शन जो है अकाउंट से अकाउंट में है तो उसका बड़ा फ़ायदा जो है आपको मिलेगा और इसका एक एक स्क्रीनशॉट जो है लेके चलना है अपने को, नंबर एक। नंबर दो, इसके अलावा आप कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट का भी सहारा ले सकते हैं, क्योंकि वो सर्विस प्रोवाइडर है और आपका जो मित्र है या जो थर्ड पार्टी है जो स्टिंग कर रहा है वो एक कंज्यूमर है, तो कम से कम वो कोर्ट केस डालेगा, ये लड़की आएगी जवाब देगी, तो एक एक भेद जो है खुलेगा। तो it can be use an evidence before the concern court जहाँ केस पेंडिंग है मेंटेनेंस का, कि ये लड़की कमा रही है पर इसे कोर्ट में जो है झूठ बोला। तीसरी बात है कि वो जो एविडेंसेज हैं, जो फोटोग्राफ हैं या वीडियोज़ हैं, उसको प्रॉपर डाउनलोड कर लीजिए और उस पर लड़की का मांग लीजिए स्पष्टीकरण, और इसके अलावा उन फोटोग्राफ को और उन डॉक्यूमेंट्स को आप सेक्शन एक सौ इक्यावन CrPC के तहत रिकॉर्ड पर जो है पेश कर सकते हैं और ऑर्डर बारह रूल तीन ए CrPC के तहत लड़की का एडमिशन डिनाइल कॉल कर सकते हैं, या इसके अलावा सेक्शन 294 CrPC के तहत भी आप एडमिशन डिनाइल जो है कॉल कर सकते हैं। तो पावर्स कितनी हमारे पास में, उपयोग तो हमें करना ही पड़ेगा ना उसका। जब भी ऐसी फोटोग्राफ आएंगी तो ये शर्मसार हो जाती हैं, इनके घर वालों तक को मालूम नहीं कि ये क्या कारनामे कर रही हैं, पर जब वो कारनामे सामने आते हैं, वो डॉक्यूमेंट सामने आते हैं, तो वहाँ पर दिक्कत इनके लिए हो जाती है। इसके अलावा आपसे मैं एक निवेदन करना चाहूँगा कि जो भी आप फोटोग्राफ या वीडियो पेश करते हैं वो साइबर एक्सपर्ट के थ्रू पेश कराएं, क्योंकि 65 बी इंडियन एविडेंस एक्ट ऐसे मामलों में कंप्लाई विद जरूरी करना होता है। कई बार ऐसा भी होता है कि वाइफ जो है फोटो डाउन कर सकती है, या कई बार वो फोटो को प्राइवेट भी कर सकती है, या कई बार ऐसे सोशल मीडिया पर उस फोटो को डाल सकती है जिसको ईजिली एक्सेस जो है नहीं कर सकते। क्योंकि ऐसे भी केस देखे हैं हमने कि जहाँ पर टिकटॉक तक में जो है फोटोग्राफ्स थी और उसको जो है प्राइवेट भी नहीं किया गया, पब्लिक थी, पर चूंकि टिकटॉक जो है वो हट गया तो उसको कैसे एक्सेस किया जाए, तो वहाँ पर साइबर एक्सपर्ट के पास जो है प्रोटोकॉल है थ्रू वीपीएन एक्सेस करने के। तो इन चीज़ों को विशेषता ध्यान में रखें और प्रोटोकॉल प्रॉपरली अडॉप्ट करके ऐसे एविडेंस को कोर्ट में पेश करें, आपको राहत मिलेगी मिलेगी। तो कुल मिला के आपके अपने अधिकार हैं, जब तक उसकी आप बैड इमेज को पोर्ट्रे नहीं करोगे तो आपकी बैड इमेज के जरिए वो आपको लूटने का प्रयास करेगी। तो एक ऐसी इमेज पोर्ट्रे करो कि मैं एक ऐसी लड़की को घर पर लेकर आया जो सिगरेट पी रही है या मदिरा पान कर रही है या अपने शरीर का वो अंग अंग दिखा रही है जो एक भारतीय महिला को शोभा नहीं देता है। तो कुल मिला के जब उसका करेक्टर फाइल पर आएगा तो वहाँ पर जज का भी जो है माइंड सेटअप होता है वर्कआउट करने के लिए, और आप चूँकि वर्कआउट नहीं करते हैं, बात को प्रॉपर तरीके से नहीं रखते हैं, तो वहाँ दिक्कत आपके लिए आती है। और जज को ये मालूम पड़ना चाहिए कि जो महिला मेरे सामने खड़ी है ये याचक नहीं है, ये बदमाश है, कुल मिला के ये डबल गेम खेल रही है। कोर्ट में तो इमेज पोर्ट्रे कर रही है कि मैं बेरोजगार हूँ, मेरी हालत बहुत ख़राब है, मैं सती सावित्री हूँ, और ऑन द कॉन्ट्ररी ये सोशल मीडिया पे जाकर नंगा नाच नाच रही है। तो कुल मिला के ये बातें बहुत छोटी हैं बट बातें बहुत काम की हैं। अगर इसको आप टाइमली पॉइंट आउट कर लोगे तो तो फ़ायदा मिल जाएगा, अगर पॉइंट आउट नहीं करी तो वहाँ नुकसान आपको जो है वो खाना पड़ेगा। तो साथियों, अगर टॉपिक आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ। टिल then, जय हिंद, जय भारत।